नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, हम लोग complete science physics chemistry biology का chapter wise most expected question का स्टडी कर रहे हैं। आज फिजिक्स का चैप्टर सेवन ऊष्मा एवं ऊष्मा गतिकी के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, वह ताप बिंदु जिस पर ठोस, द्रव और गैसीय अवस्थाएं एक साथ रह सकती है वो क्या कहलाता है? तो इसका आंसर क्या है, आप लोग भी साथ में आंसर लगाइएगा। इसका करेक्ट आंसर है त्रिक बिंदु कहलाता है, यानी कि वह ताप बिंदु जिस पर ठोस, द्रव और गैसीय अवस्थाएं एक साथ रह सकती है वह त्रिक बिंदु कहलाता है। देखिए त्रिक बिंदु वह होता है कि दाब एवं ताप का एक ऐसा अनोखा संयोजन है जहां पर पदार्थ की तीनों अवस्थाएं यानी ठोस, तरल और गैस साम्य अवस्था में वो अस्तित्व में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है। तो संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण किस में होता है? गैस और द्रव में होता है। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि ठोस में ऊष्मा का स्थानांतरण किस विधि द्वारा होता है, तो चालन विधि द्वारा होता है। और निर्वात में ऊष्मा का जो स्थानांतरण होता है वो किस विधि द्वारा होता है? वो विकिरण के विधि द्वारा होता है। जैसे सूर्य से जो प्रकाश की किरणें पहुंचती है या ताप जो पहुंचता है वो पृथ्वी पर, वो किसके द्वारा होता है? वो विकिरण के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थर्मस फ्लास्क में लंबे समय तक तरल गर्म या ठंडा रहता है क्योंकि ऊष्मा की कोई हानि अथवा प्राप्ति नहीं होती है। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है संचालन, संवहन एवं विकिरण, यानी ए और दो बी जो है दोनों होगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड की वाष्प द्वारा उत्पन्न जलन उसी ताप के पानी द्वारा उत्पन्न जलन से अधिक गंभीर होता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वाष्प द्वारा अधिक ऊष्मा दी जाती है। वाष्प में क्या होता है? गुप्त ऊष्मा पाया जाता है। भाप में हाथ अधिक जलता है अपेक्षाकृत उबलते जल से, क्योंकि देखिए उबलते जल से भाप द्वारा जो है हाथ अधिक जलता है क्योंकि भाप में गुप्त ऊष्मा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ग्राम बर्फ को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम से वाष्प में सौ डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम तक ले जाने के लिए कितनी कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होगी? तो कितनी कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होगी? तो इसका करेक्ट आंसर है 720 कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होगी। ये कैसे होता है? तो देखिए क्या होता है कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से बोला है तो जीरो डिग्री तापमान पर बर्फ से जल में परिवर्तन हेतु आवश्यक ऊष्मा 80 कैलोरी होती है। ठीक है, फिर समझिए, देखिए जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर बर्फ से जल में परिवर्तन के लिए ऊष्मा की आवश्यकता होती है 80 कैलोरी, और जल का ताप जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ाने हेतु ऊष्मा की आवश्यकता होती है कितना? 100 कैलोरी होती है। ठीक है, और वाष्पन की गुप्त ऊष्मा होती है 540 कैलोरी प्रति ग्राम होती है। वाष्पन की गुप्त ऊष्मा होती है 540 कैलोरी प्रति ग्राम होता है। तो अतः क्या होता है इससे कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर जल से वाष्प में परिवर्तन हेतु आवश्यक ऊष्मा कितना है, तो 500 कैलोरी है। तो कुल आवश्यक ऊष्मा कितना हो जाएगा, 80 और 100 और ये 540, तो टोटल हो जाता है 720 कैलोरी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस तापमान पर, किस तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों में एक ही होंगे, यानी किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का मान बराबर होता है, तो वो होता है माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पर होता है। इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, यहाँ माइनस हो गया ना, माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर, कितने डिग्री पर सेंटीग्रेड एवं फ़ारेनहाइट का तापक्रम समान होता है, तो माइनस चालीस डिग्री पर होता है, दोनों का समान होता है मान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने मेल खाते हैं, तो कितने पर बराबर होता है दोनों का, माइनस चालीस डिग्री पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बिंदु पर फ़ारेनहाइट तापक्रम सेंटीग्रेड तापक्रम का दुगुना होता है, तो इसको कैसे निकालेंगे, तो कब होता है दुगुना, तो जैसे देखिए इसका क्या होता है सूत्र, किसी टाइप का क्वेश्चन पूछेगा तो आप आसानी से बना सकते हैं। फ़ारेनहाइट और सेंटीग्रेड में रिलेशन क्या होता है, सी माइनस जीरो बटा फाइव बराबर क्या फ़ारेनहाइट, फ़ारेनहाइट में था एफ माइनस बत्तीस बटा नौ। ठीक है, तो इससे आप निकाल सकते हैं कि बोला किस बिंदु पर फ़ारेनहाइट तापक्रम सेंटीग्रेड तापक्रम का दुगना होगा, तो इसको कैसे निकालें, किस तापक्रम पर, किस ताप, किस बिंदु पर फ़ारेनहाइट तापक्रम सेंटीग्रेड तापक्रम का, यानी कि ऐसे समझिए फ़ारेनहाइट पूछा है, फ़ारेनहाइट तापक्रम सेंटीग्रेड तापक्रम का दो गुना होगा, यानी कि एफ बराबर टू सी रखते हैं ना। तो किस बिंदु पर, तो सी का मान ये ना, सी में यहाँ दिया हुआ सेंटीग्रेड का मान निकालना है, फ़ारेनहाइट पर यहाँ टू, टू रख देते हैं ना, टू सी एफ बराबर टू सी। ठीक है, अब यहाँ इसको गुना कर दीजिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो क्या हो जाएगा नाइन सी बराबर हो जाएगा पाँच दूनी दस सी माइनस बत्तीस। ठीक है, और ये बत्तीस और नौ इधर हो जाएगा कितना इकतालीस, और सी बराबर क्या हो जाएगा सेंटीग्रेड बराबर होगा फोर पॉइंट वन।
थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, इसको फिर से समझिए। देखिए सी माइनस जीरो बट्टा कितना होता है पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ, ठीक है। तो क्या बोला कि फ़ारेनहाइट जो तापक्रम है सेंटीग्रेड तापक्रम का दुगना हो जाता है, यानी कि एफ बराबर सेंटीग्रेड का दुगना यानी टू सी, ठीक है। यहाँ पर एफ बराबर क्या है टू सी कर देंगे। अब यह क्रॉस मल्टीप्लिकेशन जब करेंगे तो नाइन सी इजकल टू पाँच दूनी दस सी, अब माइनस होगा पाँच गुना बत्तीस, बत्तीस पंचे एक सौ साठ, ठीक है। तो एक सौ साठ अगर इधर ले आएंगे तो एक सौ साठ डिग्री सेंटीग्रेड बराबर क्या हो जाएगा, दस में से नौ चला गया सी, यानी कि सेंटीग्रेड का कितना हो जाएगा कि सेंटीग्रेड पे, तो एक सौ साठ डिग्री सेंटीग्रेड पे फ़ारेनहाइट तापक्रम सेंटीग्रेड तापक्रम का दुगना हो जाएगा। तो ये मेन है कि आपको ये वाला फॉर्मूला आपको हमेशा याद रखना है। इस टाइप के कई क्वेश्चन पूछा जाता है। सी माइनस जीरो बट्टा पाँच बराबर एफ माइनस एफ माइनस बत्तीस बट्टा नौ बराबर केल्विन का भी रिलेट कर लेंगे, केल्विन माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच, ठीक है। ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप होता है, तो एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस। अब फ़ारेनहाइट में पूछे तो अंठानवे दशमलव छः डिग्री फ़ारेनहाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केल्विन मान से मानव शरीर का सामान्य ताप होता है, तो केल्विन में मानव शरीर का सामान्य ताप होता है तीन सौ दस केल्विन। नेक्स्ट क्वेश्चन है मानव शरीर का सामान्य तापक्रम अंठानवे दशमलव चार फ़ारेनहाइट है, तो इसके बराबर सेंटीग्रेड में तापक्रम क्या होगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेंटीग्रेड में कितना हो जाएगा, लगभग सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है, तो छत्तीस दशमलव एट नाइन सेंटीग्रेड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का सामान्य तापमान होगा, सेल्सियस में कितना हो जाएगा, सेल्सियस में होता है छत्तीस दशमलव नौ डिग्री सेल सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ताप के निम्नलिखित में से किस पैमाने में ऋणात्मक मान नहीं होता है, तो ऋणात्मक मान किस में नहीं होता है, केल्विन में ऋणात्मक मान नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ़ारेनहाइट पैमाने पर तापमान 200 डिग्री फ़ारेनहाइट है, तो इसका मान सेल्सियस पैमाने पर क्या होगा, तो इसको आप फॉर्मूला से आप निकाल सकते हैं ना, सी माइनस जीरो बट्टा फाइव, तो और क्या दिया है फ़ारेनहाइट में दिया है, फॉर्मूला पहले क्या आता है एफ माइनस बत्तीस बटा नौ, तो फ़ॉरेनहाइट में दिया दो सौ, यहाँ दो सौ रख देंगे, दो सौ में से बत्तीस चला जाएगा तो कितना बचेगा, दो सौ में से पहले तीस घटाइए तो एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर और दो और घटा दीजिए तो एक सौ अड़सठ, ठीक है, एक सौ अड़सठ बटा नौ, तो आठ छः चौदह एक पंद्रह, तीन से कट जाएगा, तीन पचे पंद्रह, तीन छः अठारह, तीन तिया नौ, ठीक है। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो पाँच से गुना होगा ये छप्पन में, तो कितना हो जाएगा छप्पन पंचे दो सौ अस्सी, है ना। पाँच से किसी से गुना करना रहता है तो आसान रहता है, इसको आधा करके शून्य बैठा दीजिए, अट्ठाईस दूनी छप्पन होता है, एक शून्य बैठा दिए, ठीक है। तो ये हो गया, और बट्टा में कितना है तीन, तो जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो इसका आंसर क्या आ जाएगा तिरानवे दशमलव तीन डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माना कि औसत तापमान सेंटीग्रेड तथा सी यानी सेंटीग्रेड यानी सी फ़ारेनहाइट हो और सी तथा एफ, यदि सी तथा एफ यानी सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट का संबंध एफ बराबर नाइन बटा फाइव सेंटीग्रेड प्लस बत्तीस हो तो एफ तथा सी का संबंध क्या होगा, ठीक है। तो इसको निकालना कैसे, तो ये भी फॉर्मूला से आसानी से निकल जाएगा। क्या है कि पूछा है क्या सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट में, तो सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट में फार्मूला क्या होता है सी माइनस जीरो बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नाइन, ठीक है। तो ऑप्शन में क्या है फ़ारेनहाइट बराबर दिया हुआ है, ठीक है। तो फ़ारेनहाइट बराबर निकालना कैसे क्या होगा, ये नौ को इधर करिए तो क्या हो जाएगा नाइन सी बटा पाँच और एफ यहाँ रखना है, बत्तीस को इधर कर दीजिए प्लस में, तो इस तरह इसका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए में, है ना, फ़ारेनहाइट बराबर नौ बटे पाँच सी प्लस बत्तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चालीस डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल में कितना होगा, तो इसको भी ऐसे निकालना है, क्या है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में पूछा है, तो सेल्सियस कितना दिया चार डिग्री चालीस है ना, चालीस माइनस जीरो होता है बट्टा पाँच बराबर फ़ारेनहाइट माइनस बत्तीस बटे नौ, इसको पाँच से काटिए पनाठी चालीस और नौ अठी बहत्तर और बत्तीस, बहत्तर नौ अठी बहत्तर और बत्तीस, तो कितना हो जाएगा एक सौ चार, है ना। आंसर हो गया option number A. Next question है कि पचास डिग्री सेंटीग्रेड का फ़ारेनहाइट स्केल में कितना होगा, तो इसका फॉर्मूले पर बैठा देना है, तो पचास बटा पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ, ये पाँच से काटेंगे दस और नौ दे नब्बे, नब्बे प्लस बत्तीस कितना हो जाएगा एक सौ बाईस फ़ारेनहाइट। इसका आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, ठंडे देशों में पारा के स्थान पर अल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है, ये क्योंकि ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अल्कोहल का द्रवांक निम्नतर होता है, अल्कोहल का द्रवांक निम्नतर होता है। अल्कोहल का द्रवांक निम्नतर होने के कारण ही ठंडे प्रदेशों या स्थानों पर इसका हिमांक काफ़ी नीचे होता है, जिससे शून्य से काफ़ी कम तापमान हो जाने पर भी द्रव अवस्था में ही बना रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वचालित इंजनों हेतु निम्नलिखित में से कौन सा एक हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त होता है? स्वचालित ईंधनों हेतु निम्नलिखित में से कौन सा एक हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त होता है? तो एथिलीन ग्लाइकोल जो है ये हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परम शून्य ताप क्या है? तो परम शून्य ताप है सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव ताप होता है। और न्यूनतम संभव ताप कौन सा है? यानी परम शून्य ताप कितना होता है? माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस होता है, माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्म करने से विस्तारण होता है। तो गर्म करने से क्या होता है कि किसी पदार्थ का ना घनत्व घट घटा देता है, किसी पदार्थ का घनत्व घटा देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब बर्फ पिघलती है तो क्या होता है? आयतन घटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समय की दृष्टि से दो द्रवों P और Q के ताप का जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक उतार चढ़ाव नीचे के आरेख में दिखाया गया है। तो नीचे के आरेख में क्या है? ये है इसका आरेख, ठीक है ना, ये दिया हुआ है। इसमें क्या है, फिर से समझिए कि समय की दृष्टि से P और Q के ताप का जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक उतार चढ़ाव नीचे आरेख में दिखाया गया है। ये आरेख है, ठीक है। और पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तो ये आरेख के हिसाब से, ठीक है, ये आरेख है, देख लीजिए। तो इसके हिसाब से इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसमें है कि Q का ताप P के तुलना में 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर तेज़ी से पहुंचा है ना। Q के तुलना में Q का ताप जो है, जैसे Q का ताप P के तुलना में, ये Q का ताप जो है P के तुलना में 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर तेज़ी से पहुंचा है। तो इसका आंसर हो जाता है option number D. Next question है कि थर्मोस्टेट क्या है, थर्मोस्टेट का प्रयोजन क्या है, तो यह है तापमान को बढ़ाना। थर्मोस्टेट प्रयोजन का काम क्या है, तापमान को बढ़ाना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थर्मोस्टेट संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है? तापक्रम से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थर्मोस्टेट वह यंत्र है जो थर्मोस्टेट में क्या होता है कि किसी निकाय का तापक्रम स्वनियंत्रित करता है, किसी निकाय का तापक्रम स्वनियंत्रित करता है। ताप अस्थाई अस्थिर बनाने बनाए रखने का साधन है, तो ताप अस्थाई अस्थिर बनाने रखने का साधन क्या होता है? टेम्परेचर यानी कि ताप। ताप अस्थाई टेम्परेचर यानी ताप अस्थिर बनाए रखने जाने का साधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य है, तो रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य है एक समान तापमान को बनाए रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ ताज़ा रखने हेतु सुरक्षित तापमान इसका कितना होता है? चार डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब सीले बिस्कुटों को थोड़ी देर के लिए फ्रिज के अंदर रखा जाता है तो वह कुरकुरे हो जाते हैं, क्योंकि क्योंकि फ्रिज के अंदर आर्द्रता कम होती है, इसलिए अतिरिक्त नमी अवशोषित हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथन और कारण है। कथन में क्या है? बर्फ़ का टुकड़ा टुकड़ा बर्फ़ का टुकड़ा पेय को ठंडा बना देता है। कारण है कि बर्फ़ पिघलने के लिए पेय से गुप्त ऊष्मा लेता है, जिससे पेय ठंडा हो जाता है। और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो उसमें क्या है कि देखिए ए और आर दोनों सही है, है ना, तथा ए की व्याख्या आर है। तो इसमें क्या बर्फ़ का टुकड़ा जो है पेय को ठंडा बना देता है, ये सही है। और बर्फ़ पिघलने के लिए पेय से गुप्त ऊष्मा लेता है, जिससे पेय ठंडा हो जाता है, ये दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर कथन और कारण वाला क्वेश्चन है कि बड़े शीतगृह संयंत्र प्रशीतक यानी कि रेफ्रिजरेंट के रूप में अमोनिया का उपयोग करते हैं, जबकि घरेलू प्रशीतित यानी घरेलू जो फ्रिज है उसमें क्लोरो क्लोरोफ्लोरोकार्बन का उपयोग किया जाता है। तो इसमें क्या है, ए सही है, ठीक ना, मतलब कि का जो है ए कथन जो है वो सही है, और लेकिन ये जो कारण है ये गलत है, ठीक है। बड़े शीतगृह संयंत्र प्रशीतक में अमोनिया का उपयोग किया जाता है और घरेलू परिस्थिति में जो है क्लोरोफ्लोरोकार्बन का प्रयोग किया जाता है, ये सही है। और कारण में क्या है कि अमोनिया को कम दाब एवं परिवेश ताप पर द्रवित किया जा सकता है, ये गलत है। इसका आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी, ए सही है परंतु आर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, यानी कि ए में दिया हुआ है यदि फ्रीजर पर बर्फ़ इकट्ठी होती है तो रेफ्रिजरेटर में शीतलन बुरी तरह प्रभावित होती है, ठीक है। और कारण में है कि बर्फ़ एक दुर्बल चालक है, तो ये दोनों सही है, ठीक ना। इसका आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, ए और आर दोनों सही है, आर ए का सही स्पष्टीकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शीशे की छड़ जब भाप में रखी जाती है तो इसकी लंबाई बढ़ जाती है, परंतु इसकी चौड़ाई क्या होता है, इसकी चौड़ाई भी बढ़ती है, ठीक है। शीशे की एक छड़ जब भाप में रखी जाती है तो इसको लंबाई बढ़ जाती है, परंतु इसकी चौड़ाई भी बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए हुए एक धातु गोलक और धातु वलय के चित्रों पर ध्यान दीजिए, है ना। नीचे दिए गए एक धातु गोलक है ये, और ये क्या है, वलय है। इस पे क्या है, पत्ती से, पत्ती से बने धातु वलय के छिद्र में धातु गोलक भर सकता है। यदि गोलक को गर्म करें तो वह अटक जाता है, परंतु यदि धातु वलय को गर्म करें तो क्या होता है, गोलक निकल सकेगा, क्योंकि तापमान से प्रसार के कारण वलय का व्यास बढ़ जाएगा। यह है। और फिर है कि गोलक अटक जाएगा क्योंकि प्रसार के कारण छिद्र का व्यास घट जाएगा, गोलक निकल सकेगा क्योंकि छिद्र का व्यास परिवर्तित नहीं होगा, गोलक निकल सकेगा क्योंकि वलय में कोई परिवर्तन नहीं होगा। ये तीनों क्या गलत है, ठीक है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। क्वेश्चन एक बार फिर से समझिए, ठीक है। देखिए, एक धातु गोलक है और एक धातु वलय है, ठीक है। पत्ती से बने धातु वलय के छिद्र में धातु गोलक भर सकता है। यदि गोलक को गर्म करने पर वह अटक जाता है, परंतु यदि धातु वलय को गर्म करें, धातु वलय को गर्म करें तो क्या होगा, गोलक निकल सकेगा क्योंकि तापन से प्रसार के कारण वलय का व्यास बढ़ जाएगा। इसका आंसर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो धातुओं ए और बी की पट्टियाँ एक साथ गर्म करने पर ए बी से अधिक फैलती है, ठीक है। ए जो है बी से अधिक फैलती है, परंतु इस जुड़ी हुई पट्टी को गर्म किया जाए तो यह रूप ग्रहण कर लेगी। तो ये कौन सा रूप ग्रहण कर लेगी, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ये वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथन में दिया हुआ है, तांबे के एक टुकड़े को तथा कांच के एक टुकड़े को एक ही तापमान पर गर्म किया गया है, उसके बाद स्पर्श करने पर तांबे का टुकड़ा कांच के टुकड़े की अपेक्षा अधिक गर्म लगता है। मतलब तांबे का टुकड़ा जो है वो कांच के टुकड़े की अपेक्षा अधिक गर्म लगता है। इसके कारण में दिया हुआ है तांबे का घनत्व कांच के घनत्व से अधिक होता है।
तो देखिए ये दोनों सही है, लेकिन क्या है कि आर एक ही सही स्पष्टीकरण नहीं है, दोनों चीज़ें सही है ना। तापमान के टुकड़े और कांच के टुकड़े को एक ही तापमान पर गर्म किया जाता है और बाद में स्पर्श करने पर तापमान का टुकड़ा जो है ना कांच के टुकड़े से अधिक गर्म है, ये सही है। और तांबे का घनत्व कांच के घनत्व से अधिक होता है, ये भी सही है। दोनों सही है, लेकिन आर जो है ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठंड के दिनों में लोहे के गुटके और लकड़ी के गुटके को प्रातः काल में छुएं तो लोहा का गुटका ठंडा लगता है। क्यों? क्योंकि लकड़ी की तुलना में लोहा ऊष्मा का अच्छा चालक होता है। ठीक है, तो इसका आंसर हो गया बी। इस तरह से 40 महत्वपूर्ण क्वेश्चन होता है समाप्त, और इस चैप्टर के बाकी बचे क्वेश्चन को नेक्स्ट वीडियो में समाप्त कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद।